छह बच्चों के पिता ने जीता है तीन लाख दिरहम का कीमती गाड़ी। नमस्कार, स्वागत है आपका UAE Khabar पर। देखिए, एक बार फिर से एक ड्रॉ ने एक प्रवासी की किस्मत बदल दी है। दरअसल सऊदी अरब में रहने वाले एक पाकिस्तानी व्यक्ति ने 3 मार्च को बिग टिकट की लाइव ड्रॉ के दौरान एक बिल्कुल नई एसयूवी जीती है। मोहम्मद उमर फारूक, जो वर्तमान में अपनी पत्नी और छह बच्चों के साथ केएसए में रहते हैं, ड्रीम कार ड्रॉ के दौरान मासेराती ग्रेकेल जीटी लेकर चले गए क्योंकि उन्होंने ये गाड़ी जीत ली। देखिए, अपने बेटे की ट्रेडिंग कंपनी के मार्केटिंग विभाग में काम करते हुए उमर को अक्सर संयुक्त अरब अमीरात और सऊदी अरब के बीच यात्रा करनी पड़ती है। संयुक्त अरब अमीरात की अपनी यात्रा के दौरान हवाई अड्डे पर विभिन्न विज्ञापन देखने के बाद उन्होंने ड्रीम कार रेफरल के साथ अपनी किस्मत आजमाने का फैसला किया है। उन्होंने इसको लेकर कहा कि मैं पिछले दो तीन सालों से खुद ही टिकट खरीद रहा हूँ। बिग टिकट आजमाने की मेरी प्रेरणा बस अपनी किस्मत को आजमाना था। अब उनसे कार के बारे में, उनकी योजनाओं के बारे में पूछा गया तो उन्होंने कहा कि मैं कार बेचूंगा और बिग टिकट ड्रॉ में भाग लेना जारी रखूंगा। मेरी हर किसी को सलाह है कि बिग टिकट के साथ अपनी किस्मत जरूर आजमाते रहें, अपना प्रयास जारी रखे बिना हार नहीं माननी चाहिए। बता दें, मार्च के पूरे महीने में ड्रीम कार टिकट खरीदने वाले ग्राहकों को 3 अप्रैल को तीन लाख अस्सी हजार दरहम मूल्य की मासेराती गिबली जीतने का अवसर मिलेगा। एक टिकट की कीमत डेढ़ सौ दरहम है और नगद पुरस्कार के साथ जो कोई भी दो टिकट खरीदता है उसे एक टिकट एक्स्ट्रा मिलेगा। इसके अलावा जो ग्राहक जायद अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे और अल ऐन हवाई अड्डे से अपने टिकट खरीदते हैं वे दो खरीदे तीन पाए मुफ्त विशेष ऑफर का लाभ उठा सकते हैं। वहीं आपको बता दें कि अभी फिलहाल यूएई में बिग टिकट ही चल रहा है। इसके अलावा महजूज और एमिरेट्स ड्रॉ जो है वो पूरी तरह से बंद है। आपको बता दें कि इन दोनों को जब तक कि लाइसेंस नहीं मिल जाता है अथॉरिटी के द्वारा, तब तक के लिए ये दोनों टिकट कंपनी जो है वो ड्रॉ कंपनी है वो अपनी टिकटें नहीं बेचेंगी। वहीं आपको बता दें, जहां एमिरेट्स ड्रॉ में टिकट बिकना बंद है, लेकिन उसका जो गेम है फास्ट फाइव इजी सिक्स और एक गेम, वो गेम आप खेल सकते हैं, उसके लिए अभी भी गेम चालू है। लेकिन जो ड्रॉ की टिकटें हैं वो फिलहाल महजूज की एमिरेट्स ड्रॉ की बिकनी बंद हो चुकी हैं। अभी फिलहाल बिग टिकट जारी है जिसमें लोगों ने भाग लिया है। इससे पहले भी हमने आपको बताया था कि कई भारतीय जो हैं वो विजेता बने हैं और इस बार पाकिस्तानी व्यक्ति जो हैं उनके हाथ ये शानदार मौका लगा है और उन्होंने एक गाड़ी जीती है जो कि तीन लाख दिरहम के अप्रॉक्स की है, जिसको बेचकर वो अपना सब अपना काम करना चाहते हैं और वो आगे भी टिकट खरीदना जारी रखेंगे। तो आप भी टिकट खरीद कर इसमें भाग ले सकते हैं। तो।
यूएई लाया है सतासी देशों के लिए वीजा ऑन अराइवल की सुविधा। क्या भारत और पाकिस्तान का भी नाम शामिल है इस लिस्ट में? चलिए बात करेंगे हम इस वीडियो में। तो देखिए, यूएई ने एक गेम चेंजिंग कदम उठाया है और यूएई के विदेश मंत्रालय ने वीजा छूट नीति को अपडेट किया है, जिससे सतासी देशों के नागरिकों को बिना पूर्व वीजा के अमीरात में प्रवेश करने की अनुमति मिल गई है। इस अपडेट से पहले तिहत्तर देशों के नागरिक uae visa छूट के लिए एलिजिबल थे। ये निर्णय देश में पर्यटन प्रक्रियाओं को सुव्यवस्थित करने और पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए किया गया है। बता दें, अपडेटेड लिस्ट से पता चलता है कि खाड़ी देश की यात्रा से पहले भारत सहित 110 देशों के नागरिकों के लिए uae visa अनिवार्य है। जीसीसी नागरिक बिना वीजा या स्पॉन्सरशिप के आसानी से संयुक्त अरब अमीरात में एंट्री कर सकते हैं। अगर वे अराइवल पर जीसीसी राज्य पासपोर्ट या पहचान पत्र दिखा पाते हैं तो तभी उन्हें ये सुविधा मिलती है। चलिए सतासी देशों की जो लिस्ट है उसके बारे में बात करेंगे। तो इस लिस्ट में जिनका नाम शामिल है बारी बारी आपको बताते हैं। तो Albania, Andorra, Argentina, Armenia, Australia, Austria, Azerbaijan, Bahrain, Barbados, Belarus, Belgium, Bosnia और Herzegovina, Brazil, Brunei, Bulgaria, Canada, Chile, चीन, Colombia, Costa Rica, Croatia, Cyprus, check Republic, Denmark, El Salvador, Estonia, Fiji, Finland, France, Georgia, Germany, यूनानी, होंडुरस, चीन का हांगकांग विशेष प्रशासनिक क्षेत्र, Hungary, Iceland, Israel, Italy, Japan, Kazakhstan, Kiribati, Kosovo, Kuwait, Latvia, Liechtenstein, Lithuania, Luxembourg, Malaysia, Maldives, Malta, Mauritius, Mexico, Monaco, Montenegro, Nauru, New Zealand, Norway, Oman, Paraguay, Peru, Poland, Portugal, Qatar, Ireland गणराज्य, रोमानिया, रूस, Saint Vincent and the Grenadines, San Marino, Saudi Arab, Serbia, Seychelles, Singapore, Slovakia, Slovenia, Solomon Island, दक्षिण Korea, Spain, Sweden, Switzerland, Bahamas, Netherland, UK, Ukraine, Uruguay, हम वेटिकन और वियतनाम, ये तमाम देश इसमें शामिल है। वहीं बता दें कि भारतीय आगमन पर वीज़ा सेवा का लाभ कैसे उठा सकते हैं। देखिए, छः महीने के passport, UAE visa, visit visa, UK या फिर यूएस विजिट वीज़ा, यूके निवास वीज़ा या ग्रीन कार्ड वाले भारतीय नागरिक आगमन पर चौदह दिन का प्रवेश वीज़ा प्राप्त कर सकते हैं और चौदह दिन के लिए विस्तार के लिए आवेदन भी कर सकते हैं। तो बता दें कि ये सतासी देशों का अपडेट जो है वो सामने आया है। हालांकि ना इसमें भारत का नाम है ना ही पाकिस्तान का नाम है। बाकी जितने भी कंट्रीज़ हैं उसके बारे में मैंने बता दिए हैं। ये सभी देश के नागरिक यूएई जा सकते हैं, उन्हें अराइवल ऑन वीज़ा जो है वो प्रदान किया जाएगा।
यूएई में पहुंचने पर। बाकी जितने भी कंट्री हैं उन लोग को प्रायर पहले वीज़ा बनाना पड़ेगा। 2025 से प्राइवेट सेक्टर एम्प्लॉय के लिए अनिवार्य होगा स्वास्थ्य बीमा। देखिए, प्राइवेट सेक्टर के कर्मचारियों और घरेलू कामगारों को अगले साल से एक अनिवार्य स्वास्थ्य बीमा योजना के तहत कवर किया जाएगा। इसकी घोषणा सोमवार को की गई है। नियोक्ताओं को अपने रजिस्टर्ड श्रमिकों के निवास परमिट जारी या रिन्यू करते समय उनके स्वास्थ्य कवरेज के लिए भुगतान करना होगा। ये निर्णय 1 जनवरी 2025 से लागू किया जाएगा। ऐसा तब हुआ है जब यूएई कैबिनेट ने प्राइवेट सेक्टर एम्प्लॉय और घरेलू कामगारों के लिए योजना को मंजूरी दे दी है। जिसके पास मौजूदा कवर नहीं है वो उन लोगों को ये मिलेगा। बता दें, घरेलू कामगारों के नियोक्ताओं को उनके कवरेज की लागत वहन करने की आवश्यकता होगी। वहीं बता दें, वर्तमान में अबू धाबी और दुबई में ऐसे कानून हैं जो नियोक्ताओं के लिए अपने कर्मचारियों के लिए स्वास्थ्य बीमा प्राप्त करना अनिवार्य बनाते हैं। संयुक्त अरब अमीरात की राजधानी में अनिवार्य योजना में कर्मचारियों और उनके परिवारों को शामिल किया गया है। नई यूएई व्यापी योजना यह सुनिश्चित करेगी कि देश के बड़े प्राइवेट सेक्टर के वर्क फोर्सेस को क्वालिटी वाली स्वास्थ्य सेवा मिल सके। मानव संसाधन और अमीरात मंत्रालय इस योजना को लागू करने के लिए प्रारंभिक जागरूकता अभियान और कार्यक्रम शुरू करेगा। देखिए, यह संयुक्त अरब अमीरात में कर्मचारियों के लिए शुरू किया गया दूसरा अनिवार्य बीमा है। पिछले साल श्रमिकों को एक ऐसी योजना की सदस्यता लेने की आवश्यकता थी जो उन्हें नौकरी खोने से बचाती है। आज तक निजी और संघीय सरकारी क्षेत्रों के 7.2 मिलियन से अधिक कर्मचारी इस योजना में पंजीकृत हैं। कैबिनेट बैठक की अध्यक्षता करते हुए संयुक्त अरब अमीरात के उपराष्ट्रपति और प्रधानमंत्री शेख मोहम्मद बिन राशिद ने कहा कि देश में अंठानवे दशमलव आठ प्रतिशत वर्कफोर्सेस श्रमिक सुरक्षा कार्यक्रम के अंतर्गत आते हैं। यदि नियोक्ता दिवालिया घोषित हो जाता है तो यह योजना श्रमिकों के वेतन और अन्य बकाये की सुरक्षा करती है। शेख मोहम्मद ने कहा है कि आज हमने मिनिस्ट्री ऑफ ह्यूमन रिसोर्सेज के लिए एक नई संरचना को मंजूरी दी है, जिसमें संयुक्त अरब अमीरात में श्रम बाजार के लिए एक समन्वय परिषद की स्थापना भी शामिल है, ताकि इसकी स्थिरता बनाए रखी जा सके और इसकी कॉम्पिटिटिवनेस बढ़ाई जा सके। वर्क फोर्सेस अर्थव्यवस्था का वास्तविक इंजन है और इनकी चिंताओं की निगरानी करना और उनके अधिकारों की रक्षा करना हमारी राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था को आगे बढ़ाने के लिए आवश्यक तत्व है। देखिए, इस बीच यूएई ने 21 वर्ष और उससे अधिक उम्र के अमीरातियों के लिए अमीराती पासपोर्ट की वैलिडिटी पीरियड को 5 से 10 साल तक बढ़ाने को मंजूरी दी है। परिषद ने 2700 से अधिक वेबसाइटों को भी ब्लॉक कर दिया है जो ऑनलाइन घोटालों, फिशिंग और अनऑथराइज्ड प्रोडक्ट का एडवर्टीजमेंट करते थे।
ऐसे अवैध गतिविधियों वाले वेबसाइट को ब्लॉक कर दिया गया है। तो ये थी तमाम जानकारी। बने रही ऐसी खबरों के लिए UAE Khabar पर।